हेलो गाइज, मेरा नाम Rajnish कुमार है और एक बार फिर से स्वागत है आपके और हमारे इस यूट्यूब चैनल में। तो आज आप सबके सामने मैं एक बार फिर उपस्थित हूँ एक नए टॉपिक, एक नए कंसेप्ट के साथ। तो आज हम लोग बात करेंगे deindustrialization, आखिर विऔद्योगिकरण जो है वो क्या है और हस्तशिल्प के पतन के पीछे क्या कारण रहे, और इसके साथ ही साथ हम लोग देखेंगे कि इसका परिणाम क्या रहा और इसके परिणाम को हम लोग इस एनालिसिस के माध्यम से हम लोग समझेंगे क्या रहा और इसके साथ ही साथ हम लोग इसके निष्कर्ष को समझेंगे एंड में। तो आइए चलिए प्रारंभ करते हैं। यदि हम लोग बात करें कि आखिर विऔद्योगिकरण क्या है, तो जैसा नाम से ही पता चल रहा है विऔद्योगिकरण अर्थात उद्योगों को ना लगाया जाना, और ब्रिटिश काल के अंतर्गत यही हम लोग को देखने को मिलता है, जो कि भारत के अंतर्गत जो परंपरागत रूप से जो उद्योग चले आ रहे थे उनका विनाश किया गया, अंग्रेजों द्वारा समाप्त किया गया विऔद्योगिकरण की नीति के अंतर्गत, और उतने बड़े पैमाने पर आधुनिक उद्योगों का विकास नहीं किया गया। और ये जो संकल्पना थी विऔद्योगिकरण का, वो दादा भाई नौरोजी के अंतर्गत उनके द्वारा यह सिद्धांत दिया गया। तो आइए चलिए हम लोग अब नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं, वह है हस्तशिल्प शिल्पों के पतन के कारण। आखिर हस्त जो शिल्प रहे, जो दस्तकार रहे, और जैसा हम सभी जानते हैं हस्तशिल्प वह होता है, हस्तशिल्प उसे कहते हैं जब विभिन्न वस्तुएं हस्तशिल्पी कार्यों द्वारा बनाई जाती हैं, चाहे वो सजावटी सामान हो, चाहे वो घरों में बनाए जाने वाला से संबंधित जो सामान हो, उसको हम लोग हस्तशिल्प कहते हैं। जिसके अंतर्गत हम लोग को खिलौने जैसी जो सजावटी जो चीज़ें होती हैं, जो वस्तुएं होती हैं, उसे हम लोग हस्तशिल्प कहा जाता है। और हस्तशिल्प के पतन की यदि हम लोग कारणों की यदि हम लोग बात करें तो इसके पीछे अनेक कारण थे, और इसमें हम लोग प्रमुखतया यहाँ पर दो कारणों की बात करेंगे। वह है 1813 के एक्ट के माध्यम से और इसके साथ ही साथ जो रेलवे के माध्यम से हम लोग देखने का प्रयत्न करेंगे। तो हम लोग जानते हैं कि किस प्रकार से ब्रिटिश भारत में शासन कर रही थी और इसके साथ ही साथ व्यापार कर रही थी, और अभी तक इनके द्वारा एकाधिकार व्यापार के ऊपर किया गया था। लेकिन 1800 एक्ट जो 1813 का जो एक्ट रहा, अधिनियम जो रहा, उसके माध्यम से अब ब्रिटिशर्स ने जो बाहर के जो देश थे उन सभी के लिए भारत में व्यापार करने का दरवाजा खोल दिया था। और इसके माध्यम से जो विभिन्न कंपनियां थी भारत से बाहर, जो विभिन्न कंपनियां थी, अब वो भारत में आ सकती थी और अपने वस्तुओं को बेच सकती थी, व्यापार कर सकती थी। और इस प्रकार से जो कंपनी का एकाधिकार था व्यापार पर वो खत्म हुआ। और इसके अंतर्गत हम लोग देखते हैं कि किस प्रकार से बड़े पैमाने पर ब्रिटिशर्स के यहाँ से भी, इंग्लैंड से भी बड़े पैमाने पर, चूंकि औद्योगिक क्रांति वहाँ आई हुई थी और उस उसके माध्यम से बड़े पैमाने पर भारत में वस्तुओं की भरमार कर दी गई। और जिसके अंतर्गत देखते हैं हम लोग पाएंगे कि एक तरफ तो ब्रिटिशर्स की जो औद्योगिक क्रांति थी और एक तरफ भारत था, क्योंकि ब्रिट ब्रिटिशर्स की जो सरकार थी, जो इंग्लैंड जो था, उसके अंतर्गत बड़ी बड़ी औद्योगिक क्रांति के अंतर्गत मशीनें लगाई गई थी जो कि जल्द से जल्द उत्पादन किया करती थी और कम से कम समय में उत्पादन किया करती थी। और इसके साथ ही साथ वह जो वस्तुएं बनाया करती थी वो काफ़ी सस्ता हुआ करती थी। तो ठीक इसके विपरीत जो भारत था वहाँ पर हम लोग जानते हैं कि हाथों से वस्तुएँ तैयार की जाती थी जो काफ़ी समय लगता था उसमें और उसका जो कीमत हुआ करता था उन वस्तुओं का वो अत्यधिक हुआ करता था। तो इसी का यही एक प्रमुख कारण रहा जिसके माध्यम से हम लोग देखते हैं कि हस्तशिल्पियों का पतन हुआ, क्योंकि इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति आई थी और बड़े पैमाने पर औद्योगिक इकाइयों को स्थापित किया गया था। लेकिन वहीं हम लोग देखते हैं कि जब भी भारत से बनी बनाई जो वस्तुएँ जाया करती थी उस पर किस प्रकार से अत्यधिक टैक्स लगा दिया जाता था ब्रिटेन द्वारा, ब्रिटिश सरकार द्वारा, तो जो भी वस्तुएँ हुआ करती थी भारत की जो हस्तशिल्पियों द्वारा तैयार की जाती थी उस पर अत्यधिक टैक्स लगे होने के कारण वो ब्रिटेन में महँगा हो जाया करता था और उसको वहाँ के लोग नहीं खरीदा करते थे। तो इस प्रकार से जो हस्तशिल्पी थी, जो हस्तशिल्पकार थे भारत में, उनके बिजनेस को एक प्रकार का धक्का लगा और हस्तशिल्पियों का पतन हुआ, वो पतन की ओर अग्रसर हुए। और वहीं हम अब अगले पॉइंट की बात करते हैं, वह है रेलवे। हम लोग जानते हैं किस प्रकार से औद्योगिक क्रांति के अंतर्गत बड़े पैमाने पर वस्तुओं का उत्पादन ब्रिटिश सरकार द्वारा किया जा रहा था और इन वस्तुओं को बेचने के लिए और भारत के प्रत्येक क्षेत्र में बेचने के लिए, चाहे वो शहर हो चाहे वो गाँव हो, रेलवे का माध्यम एक रेलवे माध्यम के रूप में अपनाया गया। और जिसके अंतर्गत हम लोग देखते हैं कि जो भी ब्रिटिश वस्तुएँ होती थी उसका बड़े पैमाने पर भारत के विभिन्न स्थानों पर पहुँचाने में काफ़ी सरलता हुई और इसके माध्यम से ना केवल गाँव में, ना केवल शहर में, बल्कि गाँव और शहर प्रत्येक स्थान पर रेलवे के माध्यम से पहुँचाने में सफलता मिली और बड़े पैमाने पर जो अंग्रेज थे, जो ब्रिटिश सरकार थी, उनके द्वारा लाभ कमाया गया। और यहीं पर अमेरिकी लेखक द्वारा जो डी एच, जो अमेरिकी जो एक लेखक है, उनके द्वारा कहा जाता है कि जिस प्रकार से जो ग्रामीण अर्थव्यवस्था थी, जो ग्रामीण जो लोग थे, जो अभी अछूते थे, जो ब्रिटिश जो वस्तुएँ आया करती थी, लेकिन अब इसका प्रभाव, रेलवे का प्रभाव खास तौर से पड़ा, जो कि इस्पात की बनी हुई रेलवे हुआ करती थी, ग्रामीण अर्थव्यवस्था पे जो कि स्वावलंबी हुआ करती थी, उसको भेद डालने का कार्य इनके द्वारा किया गया। और इस प्रकार से हम लोग पाते हैं कि हस्तशिल्पियों का पतन होने का एक प्रमुख कारण रेलवे भी रहा। और इसके साथ ही साथ हम सभी जानते हैं कि किस प्रकार से जो ब्रिटिश शिक्षा नीति थी उसका प्रमुख उद्देश्य ही यही था कि अत्यधिक झुकाव जो भारतीयों का हो, ब्रिटिशर्स के प्रति हो, उनकी नीतियों के प्रति हो। और इसी के अंतर्गत हम लोग पाते हैं कि ब्रिटिश ब्रिटिश जो शिक्षा नीति रही उसके परिणाम स्वरूप जो रंग और रक्त से तो भारतीय एक भारत के हुआ करते थे, लेकिन दिमागी रूप से उन्होंने ब्रिटि ब्रिटिशर्स बना दिया था, उनको अपनी ओर झुका दिया था। और इसका परिणाम यह हुआ कि अत्यधिक जो ब्रिटिश की जो वस्तुएँ हुआ करती थी उनके प्रति भारतीय लोगों का अत्यधिक झुकाव हुआ और भारतीय लोगों में जो ब्रिटिश शिक्षा सीखे हुए होते थे, ब्रिटिश शिक्षा से प्रभावित होते थे, उन्होंने ब्रिटिश वस्तुओं को अत्यधिक प्रोत्साहित करने का कार्य, अत्यधिक खरीदने का कार्य इनके द्वारा किया गया। तो आइए चलिए अब हम लोग नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं, वो है हमारा रिजल्ट, परिणाम। और परिणाम की यदि हम लोग बात करें तो इसका अत्यधिक जो प्रभाव रहा और परिणाम के रूप में हम लोग देखते हैं, वह देखते हैं कृषि पर दबाव। कृषि पर दबाव किस प्रकार से पड़ा, हम सभी जानते हैं कि किस प्रकार से जो हस्तशिल्पियों का जो पतन हुआ, जो शहर के स्तर पर और इसके साथ ही साथ ग्रामीण स्तर पर, दोनों ही स्तर पर हम लोग को देखने को मिलते हैं। तो इसमें हस्तशिल्पी जो प्रमुखतः सूरत, ढाका, मुर्शिदाबाद जैसे शहरों में रहा करते थे, वहाँ पर रहा करते थे। लेकिन जो परंपरागत जो उद्योग हुआ करते थे, चाहे वो सूती वस्त्र उद्योग हो, चाहे रेशम वस्त्र उद्योग हो, चाहे वो विभिन्न प्रकार के कागज या शीशा उद्योग हो, इन सब का क्या हुआ, इनके द्वारा शोषण हुआ और ये सारे परंपरागत जो उद्योग थे उनका पतन हुआ। और विभिन्न शहर जहां पर ये औद्योगिक केंद्र स्थापित थे, इन उद्योगों के केंद्र स्थापित थे, चाहे वो ढाका हो, चाहे सूरत हो, चाहे मुर्शिदाबाद, वहाँ की जो जनसंख्या थी अब उनका ट्रांजिशन, अब उनका अग्रसर, अब वो गांव की ओर हुए, अब उनका ट्रांजिशन गांव की ओर हुआ। और इसके अंतर्गत हम लोग देखते हैं कि अब गांव की जो जनसंख्या थी वो काफ़ी कम रह गई थी, लगभग 10% के आसपास रह गई थी। औद्योगिक केंद्र एक खंडर के समान हो चुके थे, उसमें कोई भी जनसंख्या नहीं रहा करती थी। करोड़ों संख्या में जो लोग थे वो गांव की ओर अग्रसर हुए और इसका परिणाम यह हुआ कि हम सभी जानते हैं कि जो गांव हुआ करता था वो कृषि के स्तर पर काफ़ी धनी हुआ करता था, स्वावलंबी हुआ करता था और उसके अंतर्गत कृषि बड़े पैमाने पर की जाती थी। और इसका परिणाम यह हुआ, शहर के लोगों का जो आगमन हुआ वो प्रमुखतः गांव की ओर हुआ और गांव में खेती की जाती थी, लेकिन जमीन उतनी की उतनी ही थी, लेकिन करोड़ों लोग जो गांव, शहर से जो गांव आए उनके परिणाम स्वरूप कृषि पर दबाव पड़ा। और इसके अंतर्गत हम लोग देखते हैं कि किस प्रकार से भूखमरी और अकाल जैसी समस्या एक सामने आन पड़ी। और इसके अंतर्गत हम लोग पाते हैं कि परिणाम स्वरूप जो कृषकों की जो स्थिति थी वो काफ़ी खराब हो गई। और ना केवल कृषकों की, और हम लोग सभी जानते हैं कि अत्यधिक जो जनसंख्या है भारत की वो गांव में निवास करती है, अर्थात अत्यधिक जो उत्पादन किया जाता था वो गांव के स्तर पर किया जाता था और इससे कृषकों पर दुष्प्रभाव पड़ा। और अंततः हम अंततः हम लोग देखते हैं परिणाम स्वरूप कि किस प्रकार से जो ग्रामीण अर्थव्यवस्था थी, भारत की जो अर्थव्यवस्था थी, वहाँ पर ग्रामीण स्तर पर भी कुछ घरेलू उद्योग हुआ करते थे और इसके साथ ही साथ शहर में भी उद्योग हुआ करते थे। चूँकि गांव के स्तर पर कच्चा माल बनाया जाता था ग्रामीण अर्थव्यवस्था के स्तर पर, और तो इसको भेजने का जो कार्य किया जाता था वो ग्रामीण स्तर पर जो भी उद्योग हुआ करते थे, छोटे मोटे कुटीर उद्योग, उनको भेजे जाने का कार्य किया जाता था। और इसके साथ ही साथ जो शहरी जो उद्योग हुआ करते थे, हस्तशिल्प जो उद्योग हुआ करते थे विभिन्न शहरों को, उनको भी भेजा जाने का कार्य जो किया जाता था, अब वह नहीं रहा, क्योंकि हस्तशिल्पों का पतन हुआ, चाहे वो शहर में हो चाहे वो गाँव में हो। तो इसका परिणाम यह हुआ कि अब पूर्णतः जो जनसंख्या हुआ कृषि पर निर्भर हो चुकी थी और इसका परिणाम यह हुआ कि जो औद्योगिक जो आर्थिक विकास था, जो भारत का औद्योगिक आर्थिक विकास था, अब वो रुक गया और अधिक से अधिक उसकी डिपेंडेंसी, निर्भरता अब कृषि पर हो चुकी थी। तो चलिए अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट पॉइंट की ओर, वह है हमारा निष्कर्ष। तो हम लोग बात करेंगे निष्कर्ष की और रिजल्ट की, और अंततः हम लोग ने देखा कि किस प्रकार से जो ब्रिटिश द्वारा विऔद्योगिकरण की जो नीति अपनाई गई, उसके अंतर्गत परंपरागत जो उद्योग थे जो चले आ रहे थे, चाहे वो सूती वस्त्र उद्योग हो, चाहे रेशम वस्त्र उद्योग हो, चाहे वो कांच के उद्योग हो, चाहे कागज के उद्योग हो, उन सभी का विनाश हुआ, वो समाप्ति की ओर बढ़े। और ये सभी ब्रिटिश की जो कृषि नीति रही, चाहे वो औद्योगिक नीति रही, उसके माध्यम से उसके परिणाम स्वरूप हम लोग को देखने को मिलता है। और हम सभी पाते हैं कि किस प्रकार से जो भारत की जो अर्थव्यवस्था थी उसको एक प्रकार का धक्का लगा और ये सभी भू राजस्व की जिस प्रकार से नीति अपनाई गई अंग्रेजों द्वारा, जिसमें नकदी फसलों पर अत्यधिक जोर दिया गया, जिससे कि अत्यधिक नकदी फसलें उगाई जाए, और इसका परिणाम हम लोग को यह देखने को मिलता है कि हस्तशिल्पियों के पतन के साथ ही साथ जो भारतीय कृषक थे उनके ऊपर भी दबाव पड़ा, वह गरीबी और भूखमरी की ओर अग्रसर हुए। और भारतीय जो जनता थी, जो खास तौर से जो ग्रामीण क्षेत्र में बसती थी, अब ग्रामीण अर्थव्यवस्था का भी निर्धनीकरण हुआ, वहाँ के लोगों का निर्धनीकरण हुआ और गरीबी और भूखमरी की ओर अग्रसर हुए। तो ये था आज का मेरा वीडियो, कैसा लगा जरूर बताएं, लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you, धन्यवाद।